अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये मेरी फेवरेट डिश है और मेरी फेवरेट डिश है Mixed Vegetables. और Mixed Vegetables जो हैं ये मैं सर्दियों के मौसम में अक्सर बनाती हूँ, इसलिए क्योंकि सेम की फली और मटर जो है वो सर्दियों के मौसम में ही आते हैं और सेम की फली और मटर के बगैर इसका इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। तो मिक्स सब्ज़ी बनाने के लिए जो मैंने सब्ज़ियाँ ली हैं वो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही होंगी। आलू मैंने लिए हैं आधा किलो, मटर मैंने लिए हैं तीन पाव, सेम की फली मैंने ली है आधा किलो। और कोशिश करिएगा कि ये बीज वाली सेम की फली हो, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। गाजर ली हैं मैंने दो अदद ली हैं दरमियाने साइज़ की। फूल गोभी मैंने लिया है आधा किलो। मेथी के पत्ते मैंने निकाल लिए हैं, ये आधा पाव से थोड़ा कम थे। अदरक लहसुन मैंने चॉप कर लिया है एक टीस्पून। पिसी हुई लाल मिर्च मैंने ली है वन एंड हाफ टी स्पून और पिंक सॉल्ट मैंने लिया है वन टीस्पून। ये छः इकसाम की सब्ज़ियाँ मैं Mixed Vegetable में शामिल करूँगी। तो ये थे मेरे Mixed Vegetable के इंग्रेडिएंट्स और अब मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ Mixed Vegetables. Mixed Vegetables बनाने के लिए पतीला मैंने चूल्हे पे रख दिया है और इसमें मैंने दो टेबल स्पून ऑयल के डाले हैं और अब मैं इसमें अदरक लहसुन डाल दूंगी चॉप हुए हुए। अच्छा, Mixed Vegetable बनाना इतना मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। इसमें मुश्किल काम बस यही है कि सब्जियों को धो के छीलना, काटना। अदरक लहसुन फ्राई हो चुका है और पतीले में चिपकना स्टार्ट हो गया है, इसलिए अब मैं इसमें तमाम सब्जियां ऐड कर दूंगी और मेथी के पत्ते अभी मैं शामिल नहीं करूंगी, बाकी तमाम सब्जियां इसमें शामिल कर रही हूँ। सब्जियां ऐड करने के बाद अब मैं इसमें नमक और लाल मिर्च भी डाल देती हूँ।
तमाम सब्जियों को मैंने मिक्स कर लिया है ताकि ऑयल और पिसी हुई लाल मिर्च और नमक जो हैं इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। और अब मैं इसे ढककर रख रही हूँ पंद्रह मिनट के लिए दरमियानी आंच पे। पंद्रह मिनट के बाद हम देखेंगे तो सब्ज़ियाँ गल चुकी होंगी। पंद्रह मिनट हो गए हैं, तमाम सब्ज़ियाँ हमारी गल चुकी हैं, पक गई हैं। और जी बिल्कुल आलू भी गल गया है और सब्ज़ियाँ गल चुकी हैं, इसलिए मैं इसमें शामिल कर रही हूँ मेथी के पत्ते। इन्हें मिक्स कर लेती हूँ। मेथी के पत्ते शामिल करने के बाद मैं इसे दोबारा पाँच मिनट के लिए ढककर रख रही हूँ ताकि मेथी के पत्तों की खुशबू इसमें शामिल हो जाए और फिर हमारी डिश रेडी होगी। पाँच मिनट हो गए हैं। जी, Mixed Vegetables बिल्कुल रेडी हैं और अब मैं इन्हें डिश में निकाल लेती हूँ सर्विंग के लिए। फ्रेंड्स, ये है मेरी आज की रेसिपी Mixed Vegetables का फाइनल लुक। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी भी हमेशा की तरह पसंद आई होगी और आप इसे अपने घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करें मेरी वीडियो अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ। बेल आइकन पे ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरी हर रेसिपी वक्त पर मिलती रहे। जल्द एक नई रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।